Hello friends, I am Anil Aitan, class tenth NCERT mathematics के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप समझेंगे एक्सरसाइज 14.3 के क्वेश्चन नंबर फोर को। फ्रेंड्स, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। क्वेश्चन नंबर फोर, एक पौधे की 40 पत्तियों की लंबाइयाँ निकटतम मिलीमीटरों में मापी जाती है तथा प्राप्त आंकड़ों को निम्नलिखित सारणी के रूप में निरूपित किया जाता है। पत्तियों की माध्यिक लंबाई ज्ञात कीजिए। पत्तियों की माध्यिक लंबाई हमने ज्ञात करनी है। तो जो लंबाइयाँ दी गई है वो क्या दी गई है, 118 से 126 mm की पत्तियों की संख्या कितनी है, तीन है। अगले वर्ग में क्या है, एक सौ सत्ताईस से लेकर के 135, इसमें कितने हैं, पाँच है। तो यहाँ जो ये वर्ग अंतराल है ये कॉन्टिन्यूस नहीं है, सतत वर्ग अंतराल नहीं है, कॉन्टिन्यूस इंटरवल नहीं है, क्योंकि यहाँ कितना है 126 है और यहाँ कितना है 127। तो ये इस, इस वर्ग अंतराल में जो पत्तियाँ हैं वो 126 से कम वाली हैं और इसमें 127 से 135 से कम वाली हैं। तो 126 और 127 के बीच में जो पत्तियाँ आएंगी वो इन दोनों वर्ग अंतरालों में नहीं हैं। तो ये जो वर्ग अंतराल दिया गया है इसको पहले कॉन्टिन्यूस इंटरवल यानी सतत वर्ग अंतराल हमें बनाना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, तो पहले हमें अगले सीमा कितनी है एक सौ सत्ताईस माइनस जो पहले वर्ग की नहीं है 126, इसको हमने दो से डिवाइड करना है। तो ये हमारे पास कितना आएगा, 127 में से 126 माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा वन बाय टू, तो ये कितना आ गया 0.5 आ गया। तो निम्न सीमा में तो 0.5 हमने घटाना है और ऊपरी सीमा में 0.5 हमने ऐड करना है। तो वर्ग अंतराल हमें क्या मिलेगा, निम्न सीमा में हम 0.5 घटा देते हैं तो क्या आएगा, एक सौ सत्रह दशमलव पाँच आ जाएगा। ये हमारे पास आ गया। ऊपरी सीमा में 0.5 हम ऐड कर देते हैं तो ये कितना आ गया, 126.5 आ गया। इसी प्रकार निम्न सीमा में 0.5 हम घटा देते हैं तो ये आएगा 126.5 और ऊपरी सीमा में जोड़ देते हैं तो 135.5 आ गया। अब क्या हो गया, ये यहाँ भी 126.5 है ऊपरी सीमा और अगले वर्ग की जो निम्न सीमा है वो कितनी है, 126.5 है। अब ये क्या हो गया, कॉन्टिन्यूस इंटरवल आ गया यानी सतत वर्ग अंतराल हो गया। तो अब कोई भी पत्ती ऐसी नहीं है जो इन वर्ग अंतरालों में न आ सके। तो अब एक सौ सतारह दशमलव पाँच से एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच में पत्तियों की संख्या कितनी है, तीन है। एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच से एक सौ पैंतीस दशमलव पाँच में कितनी है, पाँच है। तो इसी बार आगे वाला जो वर्ग अंतराल बनेगा वो एक सौ पैंतीस दशमलव पाँच से एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच और इसमें कितनी है, नौ।
है। फिर एक सौ चवालीस दशमलव पाँच, एक सौ तिरपन दशमलव पाँच, इसमें ट्वेल्व है। आगे एक सौ तिरपन दशमलव पाँच से एक सौ बासठ दशमलव पाँच, इसमें कितने पाँच हैं। और देखिए इसमें आगे वाले में एक सौ तिरसठ है तो इसमें से घटा देंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव तो कितना आ जाएगा one sixty two point five और इसमें ऐड कर दें तो one seventy one point five, तो पत्तियों की संख्या फोर है। यहाँ है one seventy one point five से वन एटी पॉइंट फाइव, इसमें कितनी टू है। ये हमारे पास एफ है, फ्रीक्वेंसी एफ दी हुई है, बारंबारता है। अब हमने इसकी सी एफ यानी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी है, संचयी बारंबारता। तो कितनी आ गई, तीन आ गई। आगे वाले वर्ग की बारंबारता इसमें जोड़ देंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा आठ, फिर आगे कितना नाइन, नाइन इसमें ऐड कर दो कितना है सेवनटीन, में ट्वेल्व ऐड करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन, में फाइव ऐड करेंगे थर्टी फोर, थर्टी फोर में फोर ऐड करेंगे थर्टी एट और टू ऐड करेंगे कितना आ गया फोर्टी। तो एन इज इक्वल टू हमारे पास कितना है यहाँ पे फोर्टी है, इनका योग कितना है फोर्टी है और ये भी हमारे पास लास्ट जो संचयी बारंबारता है फोर्टी आ गई। अब हमें निकालना है कि एन बाई टू हमारे पास क्या है, तो एन, एन का मान कितना है हमारे पास फोर्टी है, तो एन बाई टू हमारे पास क्या आएगा, N by two is equal to कितना आ गया फोर्टी बाई टू, इसे कैंसिल करेंगे ट्वेंटी, तो कितनी वैल्यू आ गई ट्वेंटी आ गई। ये जो ट्वेंटी है इससे अधिक और इसके निकटतम संचयी बारंबारता कौन सी है, कौन सी है ट्वेंटी नाइन। तो ट्वेंटी नाइन के जो सामने वाला वर्ग है ये जो है ये क्या है, माध्यक वर्ग है। तो इस प्रकार हमारे पास माध्यक वर्ग क्या आ गया, माध्यक वर्ग, माध्यक वर्ग हमें मिल गया कौन सा है, एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच से एक सौ तिरपन दशमलव पाँच, ये हमारे पास माध्यक वर्ग आ गया। अब माध्यक वर्ग आ गया है तो हम सारे मान माध्यक का जो सूत्र में हमें चाहिए L C F F H और एन बाई टू हमारे पास है वो हम ज्ञात कर सकते हैं। तो इस प्रकार एल क्या होती है, माध्यक वर्ग की निम्न सीमा कितनी है 144.5 और सी एफ, सी एफ क्या होती है, माध्यक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की बारंबारता कितनी है 17 और एफ, एफ क्या होती है, माध्यक वर्ग की बारंबारता कितनी है 12 और एच क्या होता है, वर्ग माप, तो वर्ग माप तो 126.5 में से 117.5 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 9 आ जाएगा। तो ये सारे मान हम माध्यक के सूत्र में रख देते हैं और माध्यक निकालते हैं।
माध्यक का सूत्र होता है L plus N by two minus C F divide में एफ और मल्टीप्लाई में एच, ये होता है। तो एल, एल की वैल्यू कितनी है? 144.5 है, plus N by two, N by two की वैल्यू हमने कितनी निकाली? 20, minus C F, C F की वैल्यू कितनी है? 17 और डिवाइड में कितना? एफ, एफ की वैल्यू कितनी है? 12 और मल्टीप्लाई में एच, एच कितना है? 9 है हमारे पास। तो इसको सॉल्व करते हैं। 144.5 प्लस 20 माइनस 17 कितना है? 3 इंटू नाइन डिवाइड में 12, तो ये किससे कट गया? 4 पे कट गया। तो इस प्रकार 144.5 प्लस नाइन बाई फोर, नाइन को जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो वो कितना आएगा? 2.25 आ जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया 146.75 आ गया। अतः पत्तियों की माध्यिक लंबाई एक सौ छियालीस दशमलव सात पाँच एम एम है। तो उम्मीद है इस वीडियो में समझाया गया क्वेश्चन नंबर 4 आपको समझ में आया है। समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।